देखते ही देखते Kolkata IPL के फाइनल में चली गई है और क्या धुआंधार बॉलिंग, धुआंधार बैटिंग, विंकी, Shreyas Iyer सबने, और जीत के they didn't even bother to celebrate. Cool, calm, compose. जी जी गौतम गंभीर बैकग्राउंड में बैठ के इन लड़कों को तैयार करके बैठे हुए हैं कि IPL जीतनी है। कलकत्ता फाइनल में अब आराम से रिलैक्स होके बैठेगी। सुनील नारायण की जितनी खिदमत करनी है वो कम है। अगर मैं कहूं कि सुनील नारायण का कोई 70-80% रोल है कलकत्ता को फाइनल में ले जाने में, तो शायद आप इस बात से सहमत होंगे। सबसे ज़्यादा रन्स, बॉलिंग भी आगे अच्छी कर रहे हैं, छक्के भी ठीक ठाक लगा रहे हैं, यानी फिल सॉल्ट के जाने के बाद भी कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा। गुरबाज ने भी तेईस किया चौदह बॉलों पे, यानी कलकत्ता के पास हर चीज़ कवर है। और मिचेल स्टार्क ने जिस तरह विकेट चटखाई ट्रेविस हेड की, वो नेट्स में भी ऑस्ट्रेलिया के अंदर बड़ा तंग करते रहे हैं ट्रेविस हेड को। ट्रेविस हेड के मुंह पे बॉलें मारते रहे हैं मिचेल स्टार्क। तो कहां कंफर्टेबल होना था ट्रेविस हेड ने मिचेल स्टार्क के सामने। ये वीडियो देखें जरा। सबने विकेटें ली कलकत्ता की तरफ से। वरुण चक्रवर्ती की भी बॉलिंग इस IPL में आपको बड़ा इंप्रेस करेगी और उनको भी बहुत ज्यादा क्रेडिट जाता है जो कलकत्ता जीती है ऑब्वियसली। मतलब मैं हैदराबाद पे अगर बात करूं ना, ये जख्मी शेर की टीम हो गई है अब पैट कमिंस की। और आपको पता है ऑस्ट्रेलियन खून है इनके अंदर, ये कभी भी साइड पे जाके नहीं बैठेंगे। अब ये सिर्फ इंतजार करेंगे कि कल कौन सी टीम जीत के आती है, चाहे वो विराट कोहली की हो, चाहे वो संजू सैमसन की हो। जो भी टीम जीत के हैदराबाद के आगे आई, हैदराबाद ने मतलब अपना पूरा जोर लगा देना है। और आप देखेंगे कि हैदराबाद बहुत ज्यादा चढ़ के खेलेगी वो मैच, बिकॉज पैट कमिंस की नेचर का आपको पता है, वो डब्ल्यूटीसी हो, वो ओडीआई वर्ल्ड कप हो, वो कुछ भी हो, वो डिफरेंट माइंडसेट का बंदा है। और जब ये नीचे गिरते हैं, ओडीआई वर्ल्ड कप की एग्जांपल सामने है, ये उठ खड़े होते हैं और ये अपनी टीम को भी उठाते हैं। कलकत्ता को आप जितना क्रेडिट दें आज कम है। और मैं अभी यही सोच रहा था ये वीडियो बनाने से पहले अगर कलकत्ता फाइनल जीत जाती है इस IPL का, आपको पता है कलकत्ता का जो माइंडसेट है वो गौतम गंभीर चला रहे हैं सारा, और जीजी का नाम भी इस टाइम चल रहा है भारत की कोचिंग के लिए। ये भी खबरें आ रही थी कि बीसीसीआई ने उनको अप्रोच किया है, उनसे राब्ता किया है, तो शायद मेरा ख्याल है कि एक अच्छी चॉइस होंगे। और मैंने भी रिसेंटली इस पर वीडियो की थी कि गौतम गंभीर बड़ी अच्छी चॉइस हो सकते हैं, क्योंकि जिस तरह कल्चर भारतीय टीम में आगे होगा रोहित के बाद, क्योंकि हार्दिक पांड्या कप्तान है, उनको एक ऐसा बंदा ऊपर चाहिए जो हर बंदे को कंट्रोल करके रखे। और मैं हमेशा कहता हूं कि जो कोच का रोल है वो एक बाप की तरह है, जो कोच है वो टीम का बाप है और बाकी सब उसके बच्चे हैं। जैसे रवि शास्त्री का बड़ा एक कंट्रोल था अपनी टीम के ऊपर और इसीलिए विराट कोहली वगैरह की उनसे बहुत ज़्यादा बनती थी। लेकिन पास्ट में कुछ ऐसे कोचेज आते रहे हैं इंडियन टीम में, जैसे अनिल कुंबले वगैरह, जो अपना कुछ प्लेयर्स के साथ ज़्यादा बना के नहीं रखते, तो उनको फिर प्रॉब्लम्स होती हैं। सो ओवरऑल अगर हम हैदराबाद की बैटिंग पे बात करें, ट्रेविस हेड दूसरी बॉल पे ही आउट हो गए, अभिषेक शर्मा भी आज कुछ नहीं कर पाए। फिर उसके बाद राहुल त्रिपाठी ने पैंतीस बॉल्स पे पचपन किया। उसके बाद नीचे जाके आपको क्लासन नीचे बैटिंग करने आए, obviously I don't know for what reasons, इनको शायद थोड़ा ऊपर आना चाहिए था, कंसिडरिंग इनको ऊपर वो इनिंग्स बिल्डअप करने वाला कोई प्लेयर आज भेजना चाहिए था जिसके पास इंटरनेशनल क्रिकेट का एक्सपीरियंस होता। इक्कीस बॉल्स पे बत्तीस, फिर अब्दुल समद बारह बॉल्स पे सोलह, और नीचे पैट कमिंस देखे ना, वही भी चौबीस बॉल्स पे तीस, नीचे आके भी उसने अपना ऑजी वाला काम कर दिया है। वो नहीं रहता, वो जहां जरूरत हो वहां वो पड़ जाता है दूसरी टीम्स को। मिचेल स्टार्क तीन विकटें, अरोरा, हर्षित राणा, सुनील नारायण, आंद्रे रसल एक एक विकेट, और वरुण ने दो विकेटें चटकाई। फिर उसके बाद गुरबाज देखें चौदह बॉल पे तेईस कर गए, सुनील नारायण, फिर विंकी ने फिफ्टी की, Shreyas Iyer as a captain, इसका आप क्रेडिट दें दोबारा से गौतम गंभीर को। गौतम गंभीर ने जब वो दिल्ली में थे तब ही Shreyas Iyer को चुन लिया था कि ये इसके अंदर लीडरशिप स्किल हैं। तो आप देखेंगे उस बंदे की आई कितनी अच्छी है। तो Shreyas Iyer की कप्तानी भी ऑब्वियसली इस IPL में निखर के सामने आई है। और किस टाइम पे, उस टाइम पे जब उनके कहीं ना कहीं बीसीसीआई के साथ खड्डे चल रहे हैं, उस टाइम जब बीसीसीआई कहीं ना कहीं उनको आंखें दिखा रहा है। Shreyas Iyer के एटीट्यूड के मसले आपने देखा होगा पिछले दिनों काफी चर्चा में थे। फिर उसके बाद ऑब्वियसली कभी लगा ही नहीं कि हैदराबाद इस मैच में आ सकती है। भुवी को भी आज कुछ कुछ खास वो नहीं कर पाए, पैट कमिंस भी एक्सपेंसिव रहे, बारह की इकॉनमी, मतलब ट्रेविस हेड ने भी <laughs> बॉलिंग करवाई और 1.4 ओवर्स में बत्तीस रन, तो खास कुछ मजा नहीं आया। मतलब क्या हो अगर दूसरी टीम चौदहवें ओवर में ही चेज कर गई है तो इसका मतलब है कि पहली टीम ने उनको कोई मार्जिन ही नहीं दिया और आठ विकेटों से कलकत्ता जीत के ये साबित कर रही है कि हम वाकई ही टेबल टॉपर्स हैं। सो कलकत्ता के फैंस को बड़ी मुबारक हो। एक छोटी सी डेंजरस चीज ये होती है कि जब आप पहले क्वालिफाई करके इजी होके बैठ जाते हैं तो आप मैच प्रैक्टिस से आउट हो जाते हैं। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि गौतम गंभीर टीम को इंगेज करके रखें, ये ना हो कि ये इजी पड़ जाएं, क्योंकि आप कभी-कभी इजी होके बैठ जाते हैं, आपको चार पांच दिन मैच नहीं मिलता, फिर आप कहते हैं यार क्रिकेट खेलनी है। और जो दूसरी टीम है, मिसाल के तौर पे हैदराबाद है, उनको आज मैच मिला, अब आरसीबी आरआर की टीम से जीत के इनके साथ फिर लड़ेगी हैदराबाद के साथ। तो हैदराबाद अगर फर्ज करो फाइनल में जाती है, एक एग्जांपल दे रहा हूं, तो वो सबसे ज्यादा रिदम में होंगे, मैच प्रैक्टिस उनको सबसे ज्यादा मिली होगी। और क्रिकेट, जैसा कि मैं हमेशा कहता हूं, मोमेंटम का खेल है। सो कलकत्ता के फैंस को बड़ी मुबारक हो। यूट्यूब पे आप मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं, Muhammad Furqan Bhatti के नाम से मेरा चैनल है। इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, फुरकान जीरो वन थ्री मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है। वीडियो पसंद आए आप शेयर कर सकते हैं, अपने दोस्तों को टैग कर सकते हैं।